आज हम एक new iron लेके आए हैं T twelve D plus model का। पहले हम सनशाइन जो 908 मॉडल का यूज़ करते थे, और उसके बाद हमने ये वाला मंगाया है। आप देख सकते हैं इसे बॉक्स को हम ओपन करेंगे। सबसे पहले हमें इसका मैनुअल मिला है, देख सकते हैं इस पर इसको यूज़ कैसे कर सकते हैं, इसे फिट कैसे करना है, सब बताया होता है। और इसमें हमें दो वाइट बॉक्स मिलते हैं। पहले हम एक वाइट बॉक्स को निकालेंगे और चेक करेंगे इसमें क्या है, और फिर दूसरे को ओपन करेंगे। थोड़ा सा मुश्किल से निकले दोनों बाहर। देख सकते हैं हमें ये दो वाइट बॉक्स मिले हैं। पहले वाले को हम ओपन करेंगे, देखेंगे इसमें क्या है। देख सकते हैं इसमें हमें जो iron का बिट वगैरह मिला है। ये iron का बिट है जो 200 के करीब आता है। अगर हमने और कोई लेना है, न्यू लेना हो तो इसका जो एलिमेंट होता है वो बिट के अंदर ही होता है। और ये हमारा सोल्डरिंग पेन है, आप देख सकते हैं कितना लाइट वेट और स्मॉल साइज है। इसके दूसरी तरफ जो पॉइंट है वो हमारे सोल्डरिंग स्टेशन में लगेगा। देख सकते हैं ये लीड होती है इसे। और ये हमें एक इसके साथ अर्थिंग बार मिलती है, जिससे हमें शॉर्ट वगैरह ना लगे। अर्थिंग के लिए ये इस, इसके साथ ही आती है। देख सकते हैं एक तरफ से ये बॉक्स में लगेगी और दूसरी तरफ से हमें इसे किसी अर्थ के लिए लगाना पड़ेगा। और ये हमारा जो सोल्डरिंग स्टेशन है, देख सकते हैं टी ट्वेल्व प्लस डी। इस पर एक डिस्प्ले और रेगुलेटर है, जिससे हम इसका टेम्परेचर साढ़े चार सौ तक बढ़ा सकते हैं। इस तरह से ये हमारा iron इसमें फिट हो जाएगा। अब हम इस बिट को निकालेंगे। आप देख सकते हैं कितना बारीक बिट है ये। इसका और भी बिट मिल जाता है मार्केट में। ये जस्ट हमने इसमें ही ऊपर से दबाना और हमारा बिट अच्छे से फिट हो जाता है इसमें। ये बड़ी आसानी से निकल जाता है और लग जाता है न्यू बिट। अब हम दूसरा बॉक्स ओपन करते हैं, उसमें देखते हैं क्या है। इसमें हमें एक तो इसका स्टैंड मिला है और एक ये पावर केबल मिला है इसका, जिसकी सहायता से ये ऑन होगा। ये हमारा स्टैंड निकला है और इसमें एक ये पैड निकला है जिससे हम बैट निकालेंगे। और ये हमारा ये पैड है जिससे बिट क्लीन होगा। इसमें ये स्टील वूल मिला है जिससे हम अच्छे से बेड को कार्बन वगैरह जम जाता है तो इससे क्लीन कर सकते हैं। और ये नीचे वाली स्पंज है, इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, ये फूल जाएगी, जिससे हमारे बिट अच्छे से क्लीन होगा। इसे हमें यहाँ फंसाना है इसमें। देख सकते हैं आप, इसका स्टैंड भी बहुत अच्छा है और ये आसानी से गिरता वगिरता नहीं है। अब हम इसका सेटअप कर चुके हैं। आप देख सकते हैं ये कितनी जल्दी अपने टेम्परेचर पर आ जाता है। जैसे ही हम इसे रखते हैं ये कम होने शुरू हो जाता है। जैसे ही हम इसे उठाएंगे इसका टेम्परेचर अपने आप गेन होगा। देख सकते हैं हमने इसे 400 पर हीट किया है। देख सकते हैं कितनी जल्दी ये 400 टेम्परेचर पर आ चुका है। और देख सकते हैं सोल्डर हमारा अच्छे से पिघले मेल्ट होगा। ये हमारा बिट बहुत बारीक है, ये जंपर वगैरह लगाने के काम आएगा। इसका दूसरा बड़ा बिट है, वो हम बाद में यूज़ करेंगे। देख सकते हैं ये एकदम से 400 डिग्री पर हीट हो जाता है। जैसे ही हम रखते हैं ये 5 सेकंड के बाद ऑफ होकर टेम्परेचर इसका अपने आप कम होना शुरू हो जाता है। और जैसे ही हम इसे उठाएंगे ये दोबारा अपना टेम्परेचर गेन कर लेगा। इसे सिर्फ जो दो या तीन सेकंड लगते हैं अपने टेम्परेचर तक पहुंचने के लिए। इसका जो एलिमेंट होता है वो बिट के अंदर ही होता है, ये बहुत ही तेज़ी से हीट होता है।